नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त Rajendrasanodiya. दोस्तों आज से हम मैथ्स को टॉपिक वाइज पढ़ेंगे और आज से हम शुरुआत कर रहे हैं मैथ्स का पहला टॉपिक है संख्या रेखा, जिसे हम कहते हैं number system. ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। और दोस्तों यदि वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों थोड़ा समय और संसाधनों की कमी है, ठीक है, आप ये मत सोचना कि व्हाइट बोर्ड ब्लैक बोर्ड में, लेकिन जिन स्टूडेंट्स का बेसिक कमजोर है, ठीक है, उसके लिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं संख्या रेखा या number system. देखिए पहला टॉपिक पढ़ रहे हैं हम आज, संख्या रेखा या number system. सबसे पहले एक बेसिक चीज होती है इसमें, संख्या रेखा क्या होती है इसको समझने का प्रयास करें। ठीक, ये जो डायग्राम बना हुआ है दोस्तों, एक लाइन खींची हुई है और उसमें नंबर लिखे हुए हैं, इसे कहते हैं संख्या रेखा। तो इसमें कुछ संख्याएं होती हैं, जैसे पूर्ण संख्याएं, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक, पूर्णांक, सम संख्या, विषम संख्या, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, ये सब क्या होती है एक बार आपको समझ में आना चाहिए। सिर्फ इसी डायग्राम में आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ठीक है, देखिए ये जीरो लिखा बीच में, यहाँ 1 2 3 4 5, इसी प्रकार से ये इन्फिनाइट मतलब अनंत तक जाता है। इसी प्रकार से इधर साइड लेफ्ट साइड में -1, -2, -3, -4, -5 और माइनस इन्फिनाइट तक जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहली बात है दोस्तों कि धन पूर्णांक के क्या होते हैं। देखिए जो 1 है ना, यहां से लेके स्टार्ट करेंगे हम तो इन्फिनाइट तक जो होते हैं ये कहलाते हैं धन पूर्णांक। ठीक है, मैं लिखूंगा नहीं, आप समझ लेना कि 1 से लेके अनंत तक जो संख्याएं होंगी वो धन पूर्णांक कहलाएंगी। क्या कहलाएंगी? धन पूर्णांक कहलाएंगी। ठीक है, इसके बाद दोस्तों -1 से लेके इन्फिनाइट तक जो संख्याएं होंगी, ठीक है, वो क्या कहलाएंगी? ऋण पूर्णांक कहलाएंगी। ठीक है, क्या कहलाएंगी? ऋण पूर्णांक कहलाएंगी। ठीक है, पूर्णांक क्या होता है? पूर्णांक में दोस्तों धन पूर्णांक और ऋण पूर्णांक के साथ साथ जब जीरो भी इंक्लूड हो जाए, क्या हो जाए? जीरो भी इंक्लूड हो जाए, ठीक है, मतलब टोटल, ठीक है, टोटल इंक्लूड हो जाए तो उसको क्या कहते हैं हम? पूर्णांक कहते हैं। ठीक है, पूर्ण संख्या क्या होती है? देखिए धन पूर्णांक कहां से कहां तक है? 1 से लेके इन्फिनाइट तक है। ठीक है, लेकिन जब धन पूर्णांक के साथ जीरो भी इंक्लूड हो जाता है, क्या जीरो भी इंक्लूड हो जाता है, तो उसे कहते हैं पूर्ण संख्याएं। क्वेश्चन आएगा लिख के सीधा कि निम्न में से पूर्ण संख्याएं हैं, ठीक है, या निम्न में से धन पूर्णांक नहीं है, तो उसमें रहेगा 0 1 2 3। ठीक, तो उसमें धन पूर्णांक जीरो नहीं है, लेकिन पूर्ण संख्या जब आएगा तो याद रखना पूर्ण संख्या में जीरो इंक्लूड होता है। ठीक, तो मैं ये छोटी छोटी चीजें बताता हूं, लेकिन इनको हल्के मत लेना, ये सब क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा ब्लैक बोर्ड देख लूं दोस्तों।
ठीक है, मेरा डस्टर थोड़ा नीचे गिर गया था, ठीक है। चलिए, मैंने कहा था बता दिया आपको, पूर्ण संख्याएं तक बता दिया है ना। अब सम संख्याएं क्या होती हैं? देखिए, सम संख्याएं ऐसी संख्या होती हैं जो 2 से विभाजित हो जाती हैं, ठीक है। तो 2, 4, 6, देखिए सम संख्या 2 हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 6 हो जाएगा, 8 हो जाएगा, 10, जो 2 से विभाजित होती है वो सम संख्याएं कहलाती हैं। विषम संख्याएं क्या होती हैं? विषम संख्याएं होती हैं दोस्तों जो स्वयं के अलावा, ठीक है, यानी कि जो 2 से विभाजित नहीं होती है। क्या? जो 2 से विभाजित नहीं होती है तो क्या क्या हो जाएंगी? 1 हो जाएगा, ठीक है, 3 हो जाएगा, 5 हो जाएगा, 7 हो जाएगा, ये हो जाएगा 9, ये हो जाएंगी विषम संख्या। ये हो गई सम संख्या है इवन नंबर, और ये हो गई विषम संख्या है ओड नंबर, ठीक है। इसके बाद दोस्तों भाज्य और अभाज्य क्या होती है? भाज्य का मतलब दोस्तों कोई भी संख्या जो, जैसे मान चलिए हो गया आपका 4 हो गया, ठीक है, 6 हो गया, और इसके बाद 12 हो गया, ठीक है, और 21 हो गया, ठीक। ये संख्या दोस्तों जो क्या होती है, एक को छोड़ के, ठीक है, एक को छोड़ के और स्वयं को छोड़ के यदि किसी भी संख्या से विभाजित हो जाए, ठीक है, किसको किसको, एक को और स्वयं को छोड़कर किसी संख्या से विभाजित हो जाए तो वो भाज्य संख्या कहलाती है, ठीक। 4 2 से विभाजित हो जाएगा, 6 2 से और 3 से हो जाएगा, 12 2 3 4 से हो जाएगा, 21 3 से 7 से हो जाएगा। तो ये क्या है, भाज्य संख्या है। मतलब उसमें एक को छोड़कर और स्वयं को छोड़कर यदि किसी भी संख्या का भाग जाता है तो वो भाज्य संख्या है। और अभाज्य संख्या में दोस्तों क्या होता है कि इसमें किसी संख्या का भाग नहीं जाता, स्वयं को और एक को छोड़ के। जैसे मान के चलिए 3 हो गया, ठीक है, 3 में किसी का भाग नहीं जाता, 5 हो गया, 7 हो गया, ठीक है, इसके बाद 11 हो गया, फिर 13 हो गया, फिर 17 हो गया, ठीक है, फिर 19 हो गया, ठीक, और ये 23 हो गया। ये अभाज्य संख्याएं आपको यहाँ तक याद होना चाहिए, ठीक, क्योंकि क्वेश्चन आता है कि निम्न में से अभाज्य संख्या नहीं है, या उसमें जब श्रृंखला या सीरीज वाले क्वेश्चन आते हैं तब भी ये क्वेश्चन आ जाता है, ठीक। तो ये बेसिक चीजें थी, सब आपको समझ में आ गई होगी मैं आशा करता हूँ, ठीक है। चलो क्वेश्चन करते हैं अब, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, धीरे धीरे पढ़ेंगे अपन, है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दूसरी क्लास में आप आधा घंटा में जितना सीखते हो उससे बेहतर और ज़्यादा यहाँ आप मात्र 20-25 मिनट में सीख जाओगे, ठीक, क्योंकि हम समय बर्बाद नहीं करते ना, ठीक, फालतू चीज़ नहीं बात करते हम लोग। चलिए क्वेश्चन कभी पूछा जाए कि क्रमागत संख्याओं का योग ज्ञात करना, क्या इसको भी मिटाई देता हूँ, क्रमागत संख्याओं का योग ज्ञात करना कैसे आता है, ठीक। तो सीधे क्वेश्चन लिखते हैं, मैं यहाँ 6 क्वेश्चन लिख लेता हूँ, ठीक है, 1 2 3 4 5 से लेकर 60 तक।
ठीक। इसके बाद दोस्तों दूसरा है 21 22 23 24, 21 22 23 24 और 75 तक जा रहा है ये, ठीक है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है 2 4 6 8 10 60, 2 4 6 8 10, ये 60 तक जा रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से 1 3 5 7 69, 1 3 5 7 69, ये चार क्वेश्चन लेते हैं, चारों क्वेश्चन में आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनका योग याद करिए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों क्या होता है, आपने कक्षा 10 में पढ़े होंगे समांतर श्रेणी, क्या पढ़े होंगे? समांतर श्रेणी, ठीक है। पहले की चीजें हम थोड़ा थोड़ा याद करेंगे तो उसको अच्छा रहेगा, ठीक। पहले समझ लीजिए, क्वेश्चन आपको जिंदगी भर याद हो जाएंगे। समांतर श्रेणी क्या होती है? ऐसी श्रेणी दोस्तों जो एक निश्चित अंतराल पे चलती है, ठीक है। मतलब आगे आने वाली संख्या, पहली संख्या से आगे आने वाली संख्या में अंतर समान रहता है, ठीक है। मतलब सभी जगह क्या रहता है, अंतर समान रहता है, उसे हम क्या कहते हैं, सार्व अंतर कहते हैं, मतलब सभी में अंतर समान है। मान के चलिए 1 2 3 4 5, ठीक है। तो इसमें 1 और 2 के बीच में 1 का अंतर है, 2 और 3 के बीच में भी 1 का अंतर है, 3 और 4 के बीच में भी 1 का अंतर है, 4 और 5 के बीच में भी 1 का अंतर है, इसलिए क्या है, ये एक समांतर श्रेणी है। इसी प्रकार से 2 4 6 8 कहीं तक चली जाए, इसमें भी क्या है, 2 2 का अंतर है, ये भी समांतर श्रेणी है। इसी प्रकार से 3, ठीक है, 6 9 12, कोई भी संख्या ले लो, गुणनफल भी ले सकते हो, 4 हो गया, 4 3 12 हो गया, ठीक है। इस प्रकार से आगे और स्टेप बढ़ सकते हो, 4 12 12, 12 और 4 के बीच में कितने का अंतर है, 8 का अंतर है, ठीक है। इसके बाद 20, 4 12 20, इस प्रकार से कोई भी हो सकती है, ठीक है। तो ये क्या कहलाती है, समांतर श्रेणी कहलाती है, जहां पहले स्टेप और दूसरे स्टेप के बीच इस प्रकार से सभी स्टेप के बीच में अंतर समान रहता है, मतलब सार्वंतर रहता है, बराबर रहता है, उसे हम क्या कहते हैं, समांतर श्रेणी कहते हैं, ठीक। तो यहाँ क्वेश्चन है कि 1 2 3 4 5 इन संख्याओं का योग याद कीजिए, ठीक है। जब आप 10वीं क्लास पढ़ते थे तो आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा, और नहीं भी पढ़ा होगा तो आप देख लीजिए, ठीक है। फार्मूला था, यहाँ लिखता हूँ मैं अलग उसको, Tn बराबर a plus n minus 1 into d, Tn बराबर a plus n minus 1 into d, जहाँ Tn क्या होता था, nवां पद होता था, मतलब अंतिम पद होता था, और a क्या होता था, प्रथम पद, n क्या होता था, पदों की संख्या, माइनस 1 इंटू d मतलब सार्वंतर होता था, ठीक है। लेकिन हमको यहाँ पर सबसे पहले इस क्वेश्चन में क्या करना है, n ज्ञात करना है। तो इस फार्मूले से हम n कैसे निकालेंगे, देखिए Tn मतलब क्या होता था, अंतिम पद, ठीक है, अंतिम पद, ए क्या होता था, प्रथम पद, ठीक है। इसको आप समझ लोगे दोस्तों तो आपको फार्मूला भी आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। Plus n minus 1 into d, d मतलब क्या होता है, सार्वंतर होता है, ठीक। सार्वंतर मतलब दो संख्याओं के बीच का अंतर, ठीक है। तो हमको क्या ज्ञात करना है, n ज्ञात करना है। तो सबसे पहले अंतिम पद माइनस प्रथम पद कर लो, अंतिम पद माइनस प्रथम पद, ये सर्वांतर इधर गुणा में नीचे जाएगा पक्षांतर में, तो यहाँ पर डिवाइड में जाएगा बटे सार्वंतर। n minus 1 है, ठीक है, क्या है, अंतिम पद माइनस प्रथम पद बटे सार्वंतर, और ये n minus 1 इधर हो जाएगा, तो ये -1 जाके उधर क्या हो जाएगा, +1 में हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका n। n जब भी हमको निकालना है तो अंतिम पद माइनस प्रथम पद बटे सार्वंतर प्लस 1, ठीक है, ये इसका फार्मूला हो जाएगा, ठीक। अब योग ज्ञात करना है तो योग बराबर होता है दोस्तों, क्या होता है, अंतिम पद प्लस प्रथम पद बटे 2 गुणित n। क्या, अंतिम पद प्लस प्रथम पद बटे 2 गुणित n मतलब पदों की संख्या। ये आपके दो बेसिक फार्मूले हैं, इन फार्मूले से आपको पूरे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं, ये एक नंबर क्वेश्चन है, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। n कैसे ज्ञात करेंगे, n का फार्मूला मैंने बता दिया। अंतिम पद कितना है 60 माइनस प्रथम पद कितना है 1 बटे सार्वंतर कितना है 2 में से 1 गए 1 प्लस 1 कर दो, ठीक। तो 59, ये 59 हो जाएगा, प्लस 1 60 ही आएगा। सिंपल सी बात है, यहाँ 60 पद दिख रहा है तो 60 ही आएगा, ठीक है। यहाँ निकालने की जरूरत नहीं थी, लेकिन फार्मूला हमने अप्लाई करके देख लिए क्योंकि दूसरे क्वेश्चनों में ये काम आएगा, ठीक। n आ गया। अब योग ज्ञात करना है तो अंतिम पद क्या हो गया 60 प्लस प्रथम पद 1 बटे 2 कर दो, ठीक है, गुणित पदों की संख्या कितनी है 60, ठीक है। तो ये 61 गुणित 60 बटे 2, इसको काट दो 30 बार कट जाएगा, गुणा करेंगे तो 3 एकम 3, 3 6 18, 1830 आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर कितना आ गया 1830, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 की। बहुत स्पीड से काम क्वेश्चन सॉल्व होंगे आज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 है, n ज्ञात करो। n कैसे ज्ञात करते हैं, सबसे पहले फार्मूला लगाओ, अंतिम पद माइनस प्रथम पद, 60 माइनस 2 बटे क्या है सार्वंतर कितना है 4, 2 के बीच में कितने का अंतर है 2 का अंतर, 2 गुणित प्लस 1, ठीक। 60 में से 2 गए 58, 58 बटे 2 प्लस 1, 58 बटे 2 बराबर मतलब 29 प्लस 1 बराबर कितना हो जाएगा 30। अब हमें योग ज्ञात करना है, योग कैसे ज्ञात करते हैं, लास्ट पद 60 प्लस प्रथम पद 2 बटे 2 गुणित ये क्या है n, ठीक है, n आया ना तो n, ठीक। ये फार्मूला आपको याद रखना है, ठीक है, प्रैक्टिस से जाएगा। तो किसको इसको कैसा कर दो 62 बटे 2 गुणित 30, 62 बटे 2 मतलब 31 गुणित 30, ठीक है। गुणा करेंगे 3 एकम 3, 3 3 9, 930, ठीक, 930 इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
21, 22, 23, 24, 25, 75 तक है, ठीक है। तो यहाँ n कैसे ज्ञात करेंगे, सबसे पहले n ज्ञात कर लो। तो अंतिम पद है, अंतिम पद कितना है 75 माइनस प्रथम पद कितना है 21, बटे क्या करते हैं सार्वंतर, सार्वंतर कितना है 1 है, प्लस कितना करते हैं 1 करते हैं। तो 75 में से 21 गए कितने बचेंगे, 5 में से 1 गए 4, ठीक है। और यहाँ 7 में से 2 गए, 5 में से 1 गए 4, 7 में से 2 गए 5, 54 बटे 1 धन 1 बराबर कितना हो जाएगा 55, ठीक। पदों की संख्या कितनी आ गई, n बराबर आ गया आपका 55। योग कैसे ज्ञात करते हैं, योग करते हैं प्रथम पद प्लस लास्ट पद, मतलब यह लास्ट पद प्लस प्रथम पद, कुछ भी कर दो, 75 प्लस 21, 75 प्लस 21 बटे 2 गुणित n कितना आया है 55, ठीक है। 75 और 21 कितना हो जाएगा, 5 और 1 6, 7 और 2 9, 96 बटे 2 गुणित 55, ठीक है। 96 बटे 2 काटेंगे तो 48 हो जाएगा, 48 गुणित 55, ठीक है। अब इतना बड़ा गुणा मेरे को करके नहीं आता, अब इसको गुणा कैसे करते हैं ये देख लो। 5 का गुणा कर दो, 5 8 40, हासिल का 4, ठीक है, 5 चौके 20 और 4 24, ठीक है। इसी प्रकार से सेम 240 यहाँ भी जाएगा, ठीक। जोड़ दो 0 4 6 2, 2440, इसका आंसर हो जाएगा 2640, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1 3 5 7 से लेकर 69 तक। एन ज्ञात कर लो, एन कैसे ज्ञात करते हैं, लास्ट पद, ठीक है, अंतिम पद 69 माइनस प्रथम पद 1 बटे सार्वंतर कितना है 1, नहीं 1 3 5 7 के बीच में सार्वंतर कितना है 2 है, 2, ठीक है, प्लस 1 कर दो। 69 में से 1 गया कितने बचेंगे 68, 68 बटे 2 कितना हो जाएगा 34, 34 प्लस 1 कितना हो जाएगा 35, तो एन बराबर कितना जाएगा 35, ठीक। पदों की संख्या आ गई। योग कैसे ज्ञात करेंगे, अंतिम पद, अंतिम पद 69 प्लस प्रथम पद बटे 2 गुणित 35, 70 बटे 2 हो जाएगा ये, 35 गुणित 35, 35 का गुणित 35 का स्क्वायर आपको पता होगा तो लिख दो, और नहीं है तो ईमानदारी से गुणा कर लो, मेरे को भी याद नहीं है। 5 25 की 5 हासिल का 2, 5 3 15, ठीक है, 5 25, 5 हासिल का 2, 5 3 15 और 2 17, 175, 175 फिर से लिख दो, नहीं 35 है, ठीक है। तो 3 5 15, 5 हासिल का 1, 3 3 और 1 10, ठीक है, 5 7 5 12 की 2 हासिल का 1 2 2, 1225 इसका आंसर आ जाएगा, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये हो गया टाइप 1 का, है ना। अब दूसरे टाइप का क्वेश्चन देखते हैं, क्लास थोड़ी बड़ी होगी, है ना। क्वेश्चन आएगा कि 5 क्रमागत सम संख्याओं का योग 250 है, सबसे बड़ी सम संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक। 5 क्रमागत सम संख्याओं, सम संख्या क्या होती है मालूम है ना, सम संख्याओं का योग 250 है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो।
ठीक है, सॉल्यूशन करते हैं। देखिए जब भी 5 क्रमागत सम संख्या कहे, ठीक, या विषम संख्या कहे, ठीक, आपको क्या मानना है लिख दो। क्रमागत कहे सम या विषम, आपको संख्याएं मानना है x, x plus 2, x plus 4, x plus 6, x plus 8। यहाँ क्योंकि 5 कहा तो हम 5 तक ले रहे हैं, 1 2 3 4 5, ठीक। यदि आगे होता तो x plus 10, x plus 12 ऐसा चलता, ठीक। तो आपको क्रमागत संख्याएं कहें और सम कहे, चाहे वो इवन कहे या विषम कहे, ओड कहे, आपको यही संख्या मान के चलना है, ठीक। इसके बाद क्या करना है, योग 250 है, इन सबको जोड़ेंगे, ठीक। अब देखिए डायरेक्ट जोड़ते हैं, x x x 5 बार है तो 5x, ठीक, प्लस 2 4 6, 6 दूनी 12 और 8 20 का योग कितना है कह रहा है वो 250 है, ठीक। तो इसको सॉल्व कर लो, 5x बराबर 230, 250 में से 20 गए तो 230, x बराबर कितना हो जाएगा 230 बटे 5, काट दो, 5 चौके 20 और 3 0 5 6 का 30, तो x बराबर कितना आ गया 46। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, x plus 8 होगी ना, और सबसे छोटी x होगी, तो सबसे बड़ी संख्या x plus 8 होगी, ठीक है, मतलब 46 प्लस 8 बराबर कितना हो जाएगा 54, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा 54 हो जाएगा, ठीक। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, 6 क्रमागत विषम संख्याओं, यहाँ लिख देता हूँ 6 क्रमागत, यहाँ मान के चलिए सम लिखा है, ठीक है, तो ये हो गया आपका विषम। 6 क्रमागत विषम संख्याओं का योग 180 है, चौथी संख्या ज्ञात करो, 180 है तो चौथी संख्या लिख देता हूँ यहाँ, ठीक है, चौथी संख्या। क्वेश्चन क्या कह रहा है, 6 क्रमागत विषम संख्या का योग 180 है तो चौथी संख्या ज्ञात करो, ठीक। देखिए मैंने बताया था आपको क्रमागत क्या मानना है, वही मानना है x, x plus 2, x plus 4, x plus 6, x plus 8, x plus 10। क्यों? क्योंकि यहाँ 1 2 3 4 5 6 क्रमागत कहा है, इसलिए हम 6 मानेंगे। इनको सबको योग कितना कह रहा है 180, तो इन सबको जोड़ेंगे तो 6x plus 10 8 18, 18 और 6 24, 24 4 28 और 2 30 बराबर कितना है 180। तो 6x बराबर कितना हो जाएगा 150, तो x बराबर कितना हो जाएगा 150 बटे 6, काट दो, 2 3 6, ये कट जाएगा 75 बार, 3 से काटेंगे 25 बार, तो x बराबर कितना जाएगा 25 आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, चौथी संख्या, पहली संख्या x, दूसरी x plus 2, तीसरी x plus 4, चौथी x plus 6, तो 25 प्लस 6 बराबर कितना हो जाएगा 31, ठीक। इस प्रकार से इन क्वेश्चनों को सॉल्व करना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। MP forestguard में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, मतलब इसी टाइप के, मतलब टफ भी आते हैं लेकिन दूसरे टॉपिक से आते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
1 का वर्ग धन 2 का वर्ग धन 3 का वर्ग धन 4 का वर्ग, 1 का वर्ग धन 2 का वर्ग धन 3 का वर्ग धन 4 का वर्ग धन 80 का वर्ग। क्या कह रहा है? 80 का वर्ग, ठीक है, 80 का वर्ग। इसका क्या कह रहा है? वर्गों का योग है, इसका योग ज्ञात करो, ठीक है। तो देखिए जब भी संख्याओं के वर्गों का योग आए, ठीक है, संख्याओं का मतलब 1 से लेके कहीं तक की संख्याएं पूछ ले तो उनके वर्गों का योग ज्ञात करने के लिए एक फार्मूला होता है, उस फार्मूले को आप याद रखना, ठीक। n n plus 1 2n plus 1 upon 6, ये बटे 6 है, ठीक है। n n धन 1 2n धन 1 बटे 6, इस फार्मूले को आपको याद करना पड़ेगा, ठीक। चलो मैं ये भी बताऊंगा कि यदि फार्मूला भूल जाओगे धोखे से एग्जाम हॉल में तो उसको कैसे याद करेंगे, ठीक। चलो ये हो गया, फार्मूला रख दो। n क्या है? पदों की संख्या कितनी है? 80 है। 80 गुणित n धन 1 कितना हो जाएगा? 81 धन 2n मतलब 160 और 1 161, 161 बटे 6, इसको काट दो। अब लंबा चौड़ा कटाई है इसमें तो भैया 2 3 6 40 बार, ठीक। अब कहीं से कटेगा? 3 से कटेगा, क्या कटेगा? 3 5 15 और 3 7 21, बचा क्या? 40 गुणित 81 गुणित 57, ठीक है। 40 गुणित 81 गुणित 57, इसका जो आंसर आएगा वही इसका योग होगा, ठीक। अब इतना बड़ा कैलकुलेशन नहीं कर सकता मैं, वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। फार्मूला भूल जाओगे तो मैं बताऊंगा अभी आपको, है ना, लास्ट में बताऊंगा सब, क्लास से जुड़े रहोगे तो सब बता दूंगा मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 20 का वर्ग धन 21 का वर्ग धन 22 का वर्ग धन 70 का वर्ग। 20 का वर्ग धन 21 का वर्ग धन 22 का वर्ग धन 70 का वर्ग। अब आप बोलोगे कि सर 1 से स्टार्ट हो रहा था, मतलब संख्या हो रही थी तो वो वाला फार्मूला लगाए थे, अब यहाँ कौन सा फार्मूला लगाएंगे, ठीक। तो आप तो पड़ जाओगे दिक्कत में, तो फार्मूला वही लगाएंगे हम, ठीक है। चलिए फार्मूला वही लगाएंगे। पहले क्या करेंगे हम, 1 से 70 तक का निकाल लेंगे। फार्मूला क्या है हमारा, n, ठीक है, n धन 1 2n धन 1 बटे 6। फार्मूला यही यूज करेंगे हम, लेकिन पहले क्या करेंगे हम, 1 से लेके कहाँ तक याद कर लेंगे, 70 तक याद कर लेंगे, ठीक है। 1 से 70 तक याद करेंगे। मान के चलिए 1 का स्क्वायर धन 2 का स्क्वायर धन 3 का स्क्वायर धन 70 का स्क्वायर। तो 70 तक कैसे हो जाएगा, 70 गुणित 71 गुणित 70 दूनी 140, 141 बटे 6। इसको सॉल्व करने के बाद जो संख्या आएगी ये, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, अब यहाँ 20 से पूछा है तो हम क्या करेंगे, 1 से लेके 1 से लेके हम क्या करेंगे 19 तक चले जाएंगे। ठीक है, 19 तक जब ज्ञात करेंगे क्या हो जाएगा, n मतलब 19 गुणित 20 गुणित 19 दूनी 38 और 1 39 बटे 6। ठीक, इसको सॉल्व करने पे जो आएगा, ठीक, मान के चलिए यहाँ आया x और यहाँ आया y, तो इस संख्या का योग ज्ञात करने के लिए इसमें से इसको घटा देंगे, x minus Y कर देंगे। ठीक, कैलकुलेशन है, आप करते रहना। चलो अब कुछ क्वेश्चन है दोस्तों सिंपल सिंपल से, है ना, इबारती वाले, उनको करते हैं। ठीक है, मैं सारे फार्मूले और प्रैक्टिस के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल है sanodiya91, आपको अगर प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन चाहिए जो टॉपिक है तो sanodiya91 में आप आएँ और कमेंट सेक्शन में जरूर करके बताना मुझे कि आपको इसकी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन पेपर चाहिए कि नहीं। ठीक है, तो मैं आपके लिए क्वेश्चन टेलीग्राम में सेंड कर दूंगा, आप उनको लगाते रहना। चलो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इबारती वाले। दो संख्याओं का योग 46 तथा उनका अंतर 14 है, बड़ी संख्या याद कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो संख्याओं का योग, योग है ना, योग मतलब जोड़ना, 46 है, ठीक है, तथा अंतर, अंतर मतलब घटाना, अंतर कितना है 14 है, 14 है, तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, बड़ी संख्या ज्ञात करो। ठीक है, चलो दो संख्याओं का योग 46 है तथा अंतर 14 है, तो बड़ी संख्या ज्ञात करो, ये क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है। तो मान के चलिए दो संख्या है ए और बी, कुछ भी मान सकते हो आप, एक्स वाई भी मान सकते हो, हम ए और बी मान के चलते हैं। योग कितना कह रहा है, 46 है, ए प्लस बी बराबर 46, और क्या कह रहा है, अंतर 14 है, ए माइनस बी बराबर 14 है। तो बड़ी संख्या, सिंपल फार्मूला वही वाला अपना, विलोपन विधि कर लो, इसमें भी क्या करोगे, इस दोनों को जोड़ दो, ये घट गया, 2a बराबर कितना हो जाएगा, 46 और 14 60, तो a बराबर कितना आएगा 30, तो b बराबर कितना आएगा, b बराबर यहाँ रख दो ना, तो b बराबर हो जाएगा 46 माइनस ए का मान रखेंगे 30, तो कितना हो जाएगा, b बराबर हो जाएगा 16। बड़ी संख्या पूछा है इसलिए आंसर हो जाएगा 30। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। क्वेश्चन बहुत फास्ट तरीके से करेंगे हम भैया, है ना, धीरे धीरे नहीं करते। पेन बदल लूँ कि एक मिनट, स्याही थोड़ा सी कमजोर हो गई अब, आपको दिख नहीं रहा होगा, है ना। चलो उसको चला के देखता हूँ, ये चल जाएगा तो ठीक है। अरे चल रहा है भैया ये तो। क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग और उनके अंतर का दुगना है। क्वेश्चन मैं बुक से ही लिख लेता हूँ ना यार। दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दुगना है। दो संख्याओं का योग दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दुगना है। ठीक है, यदि आपको समझ में आता होगा बोल रहा हूं मैं, ठीक है। यदि छोटी संख्या 10 हो तो बड़ी संख्या याद करो। यदि छोटी संख्या 10 हो तो बड़ी संख्या ज्ञात करो। क्वेश्चन लिखने में इतना टाइम, लेकिन सॉल्व करने में बिल्कुल नहीं लगता। दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दुगना है। दो संख्या मान के चलो ए और बी है, योग कितना है, योग ये हो गया, उनका अंतर ए माइनस बी, इसका कितना कह रहा है वो दुगना है, ठीक है, इसमें दो का गुणा कर दो, ठीक है। एक क्वेश्चन बनाते आना चाहिए आपको, ठीक। यदि छोटी संख्या 10 हो तो बड़ी संख्या ज्ञात करो, पहले इसको सॉल्व कर लो, ठीक है। तो a plus B बराबर 2a minus 2b, ठीक है। तो a plus B बराबर कितना हो जाएगा, b plus 3b बराबर 2a minus a, तो a बराबर हो जाएगा 3b। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, छोटी संख्या 10 हो तो बड़ी संख्या ज्ञात करो। कोई भी संख्या मान लो, छोटी संख्या, आप छोटी संख्या मान के चलो a है, तो छोटी संख्या मान के चलो a है, है ना, तो छोटी संख्या 10 है, ठीक है, तो बड़ी संख्या ज्ञात करो कह रहा है वो, तो आप छोटी a को मानो या b को मान लो, मान के चलो आप है छोटी बड़ी संख्या a को मान लो और छोटी b को मान लो, ठीक है, क्योंकि यहाँ a minus B करें अपन ने, ठीक है, तो बड़ी संख्या a है, तो a बराबर 3 गुणित 10 कर दो, तो ये आ जाएगा 30। बड़ी संख्या कितनी हो जाएगी 30, ठीक। कुछ भी कर सकते हो आप, वो वाली भी मान सकते हो, तो सिर्फ 30 ही आएगी बड़ी संख्या, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो संख्याओं का अंतर 137 है। क्वेश्चन कहना है, देखो दो संख्याओं का अंतर, दो संख्याओं का अंतर, अंतर मतलब दोस्तों उनके बीच में घटाना। दो संख्याओं का अंतर कितना है, 137 है, 137 है। यदि बड़ी संख्या 680 हो तो छोटी संख्या ज्ञात करो। बड़ी संख्या कह रहा है वो 680 है, तो छोटी संख्या याद करो, ठीक। दो क्वेश्चन बोला है, दो संख्याओं का अंतर 137 है, a minus B बराबर कितना है, 137 है। बड़ी संख्या 680 है, ठीक है, बड़ी संख्या 680 है मतलब यहाँ 680 रख देंगे, छोटी संख्या ज्ञात करो। बहुत सरल सवाल है, 680 माइनस बी बराबर 137, बी को उधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा बी, 680 में से 137 घटा दो, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, 10 में 7 गए 3, ठीक, यहाँ बचे 7 में से 3 गए 4, यहाँ बचे कितने आपके 6, 6 में से 1 गए 5, तो 543, बी बराबर कितना हो जाएगा 543। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दो संख्याओं का अंतर 15 है, दो संख्या है भैया, ठीक है, अंतर कितना कह रहा वो 15 कह रहा है, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि उनके योग का 11वां भाग 5 है, उनके योग का 11वां भाग 5 है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो संख्या ज्ञात करना है। देखिए दो संख्याओं का अंतर 15 कह रहा है, अंतर ज्ञात कर लिए अपने 15 है, ठीक, उनके योग का 11वां भाग 5 है, ठीक है। दो फिर से देखते हैं, दो संख्याओं का अंतर 15 है जबकि उनके योग का 11वां भाग 5 है, जबकि उनके योग का 11वां भाग 5 है। अच्छा, योग कितना हो जाएगा, ए प्लस बी, 11वां भाग कितना हो जाएगा 11, कितना कह रहा है वो 5 कह रहा है, ठीक है। ए माइनस बी बराबर 15, ए प्लस बी बराबर 5, इसको यहीं से ख़त्म करो, ये कितना हो जाएगा 55 हो जाएगा, ठीक है। इसको दोनों को यहीं सॉल्व कर दो, 2a बराबर कितना हो जाएगा 55 और 15 हो जाएंगे 70, तो ए बराबर हो जाएगा 35, ठीक है। तो बी बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ रख के रखेंगे तो 55 में से 35 गए, कितने बचेंगे 20, ठीक। संख्या कितनी हो जाएगी 35 और 20। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये आज का लास्ट सवाल है। दो संख्याओं का गुणनफल और अंतर क्रमशः 93 तथा 28 है। दो संख्याओं का गुणनफल, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देख लेना थोड़ा, है ना। दो संख्याओं का गुणनफल तथा अंतर, गुणनफल तथा अंतर क्रमशः, ठीक, क्रमशः 93 तथा 28 है। 93 मतलब 93 तथा 28 है, ठीक है, 28 है। तो व्युत्क्रमों का अंतर ज्ञात कीजिए। बहुत ध्यान से देखिए, ये शब्द जो कई लोगों को नहीं समझ में आएगा और कई तो होशियार लोग हैं उनको सब समझ में आता है। तो उनके व्युत्क्रम का अंतर ज्ञात कीजिए, ठीक है। व्युत्क्रम क्या होता है, मान के चलो 2 लिखा हुआ है तो उसका व्युत्क्रम कितना होगा, 1/2 होगा। ए लिखा है तो 1/a होगा, बी लिखा है तो 1/b, मतलब उसके अपोजिट क्या होता है व्युत्क्रम का मतलब उल्टी संख्या, ठीक है, बटे में जाके उसको व्युत्क्रम कहते हैं। ये चीज आपको पता होना चाहिए, है ना। कई लोगों को व्युत्क्रम का पता मतलब पता नहीं होता है, ठीक। दो संख्याओं का गुणनफल तथा अंतर, दो संख्याओं का गुणनफल a into B बराबर कितना है 93 है, अंतर कह रहा है a minus B कितना है 28 है, ठीक है। तो व्युत्क्रम का अंतर ज्ञात कीजिए, व्युत्क्रम का अंतर ज्ञात कीजिए। व्युत्क्रम का अंतर कितना हो जाएगा बताइए आप, 1/a minus 1/b, ए और बी का व्युत्क्रम 1 बटे ए और 1 बटे बी ही होगे ना, ठीक, तो उनके अंतर ज्ञात करना है। तो 1 बटे ए माइनस 1 बटे बी भी हो सकता है, या फिर 1 बटे बी माइनस 1 बटे ए भी हो सकता है, ठीक, दोनों कंडीशन हो सकता है। ठीक, हम इस कंडीशन को अप्लाई नहीं कर सकते, इसको भी अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, हमारे पास a minus B दिया हुआ है, इसलिए हम 1 बटे बी माइनस 1 बटे ए को लेंगे। ठीक है, जब इसको लेंगे तो ये इधर जाएगा तो a minus B इधर जाएगा, b बटे ए बी। ठीक है, क्यों, क्योंकि a minus B की वैल्यू हमको दी हुई है। ठीक है, तो 28 हो जाएगा और ए बी कितना हुआ है 93, तो 28 बटे 93 इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, तो ये था दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, अभी शुरुआत हुई है। अब कल से ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपके सामने जो आपकी दिमाग की बत्ती जला देंगे। ठीक है, यदि आप होशियार भी होंगे तो आपको वहाँ दिमाग लगाना पड़ेगा। ठीक है, चलो आज का वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you, जय हिंद, जय भारत।